Hello everyone, my name is Smith आप देख रहे हैं technical government job all over India YouTube channel Finally आपका wait over हो चुका है SST की latest vacancies का notification release किया जा चुका है इंडिया में किसी भी city या state से आप belong करते हैं आप apply कर सकते हैं आप किसी भी qualification background से हैं आप eligible रहते हैं, apply कर सकते हैं important part male and female दोर्नों eligible हैं दोर्नों apply कर सकते हैं procedure रहने वाला है, number of vacancies कितनी है कब से कब तक apply कर सकते हैं सारा brief में discuss करेंगे वीडियो को complete जरूर देखना अगर आप चाहते हैं इसी तरह से हर एक update आप तक time रिपाहुंच जाए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को press करके all पर क्लिक कर लेना ताकि हर एक update आप तर time रिपाहुंच जाए बाकि इस रिक रोटमेंट के इलावा काफी सारे ने डिपार्टमेंट है जिनकी वेकैंस आ चुकी है हमारी official site का लिंक आपको description में मिल जाएगा विजिट करके आप इसके इलावा जो वेकैंस आई हुई आपने location के accordingly चेक करके apply कर सकते हैं चलिए ज्यादा टाइम ना लिते हुई directly बात करेंगे SSE की आई हुई latest वेकैंस की बारे में सबसे पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजी आप तरह एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नहीं अप्डिट लेकर आने का तो SSE की जो वेकैंस इसके लिए apply किस तरह से करना है इसमें सबसे पहले आपका जो स्टेप रहेगा आपको registration करना है link मैंने आपको description में दिया हुआ है registration जैसे ही आपकी इसमें complete हो जाएगी उसके बाद simply आपको login करना है login करके आप apply कर सकते हैं जिसमें आपको अपना candidate name लिखना है qualification कब आपने pass out किया है father name किया है email id and other required information आपको fill करके जस्ट आपको submit कर देना है next is के लिए अगर हम बात करें आपके salary क्या रहने वाली है तो हमेशा की तरह जैसे last time salary थी इस बार भी same salary आपकी है 21,700 से 69,100 आपकी per month salary रहने वाली है staff selection commission के आपको पता है जब भी vacancies आती है इंडिया में किसी भी city या state से belong करते हैं आप eligible रहते हैं और apply कर सकते हैं और इसमें job location के अगर हम बात करें वो भी आपकी across इंडिया ही रहती है next अगर हम बात करें number of vacancies की तो total जो vacancies आउट की गी है 25,271 vacancies आउट की गी है जिसमें अगर हम male candidate की बात करें तो उनके लिए 22,424 vacancies आउट की गी है इसके इलावा female candidate की अगर हम बात करें 2847 vacancies आउट की गी है और इसके इलावा अगर हम बात करें department wise vacancies की आपको पता है SEC की जो vacancies होती है अलग-अलग department में इसकी hiring होती है जिसमें अगर मैं male candidate की बात करूँ तो इसमें BSF के लिए आपकी 6,413 vacancies आउट की गी है SSP के लिए 3,806 vacancies है CISF के लिए 7,610 vacancies है AR के लिए 3,185 vacancies आउट हुई है SSF के लिए 194 है इसके इलावा ITBB के लिए 1,216 vacancies है इसको मिलाकर जो male candidate की vacancies हो जाती है 22,424 vacancies आपके हो जाती है Next अगर female candidate की बात करें तो female के लिए BSF category के अगर हम बात करें 1,132 vacancies है CISF की बात करें 854 vacancies है AR के लिए 600 vacancies है SSF के लिए 46 है ITBB के लिए 215 vacancies है और vacancies का अगर देखा जाए बहुत टाइप की vacancies इंदर ने आउट की हुई है और सबसे important बात ही रहती है कि आपकी जो qualification है minimum 10th pass है आप eligible है apply कर सकते है even 12th pass या graduate apply करना चाहते है वो भी in vacancies के लिए apply कर सकते है Next जो procedure है आपका selection के इस basis पे होने वाली है इसमें आपकी selection होने वाली है पहले आपका return exam होगा उसके बाद आपका physical efficiency test के और physical standard test होगा then आपका इसमें medical होगा और last जो आपका इसमें step रहता है document verification रहती है अगर सब कोश हो के रहता है फिर आपकी इसमें joining रहती है इसके इलावा गरम बात करें कि इसमें apply किस तरह से करना है मैंने आपको starting में बताया है जिर्फ online apply करना है आप किसी other mode से apply करना है तो वो acceptable नहीं है application सिरफ और सिरफ आपको online apply करना है next इसके लिए बात आती है आपका exam कितने minute का होने वाला है और किस type का होगा तो इसमें आपको 90 minutes दिये जाएंगे जिसमें आपके journal intelligence से related 25 questions रहेंगे 25 marks के इसके इलावा reasoning के रहेंगे 25 questions 25 marks के रहेंगे journal knowledge के आपके रहेंगे 25 questions 25 marks के रहेंगे इसके इलावा maths के भी जरूर रहेंगे 25 questions 25 marks के maths जो है आपका रेली भी ग्रूप D का जो एक्जाम हुआ था mostly syllabus सेम है अगर आपने ग्रूप D का एक्जाम दिया था जो की 10th basis भी था तो ये syllabus बिलकुल आपका सेम रहेंगा उसके एकॉर्डिंग ली आपको प्रेपरेशन करनी है इसके इलावा आपका English and Hindi का रहेगा 25 questions 25 marks के रहेंगे टोटल जो आपके बन जाते हैं 100 questions आपके 100 marks इसमें रहने वाले हैं जिसमें आपको डेड़ गंटे का टाइम भी इसमें दिया जा रहे है इसके इलावा जो जरूर्न नॉलेज का है मैंने आपको बताया है इस पर आपको ज़रूर फोकस करना है चाहे आपकी स्केट की GK हो चाहे इंडिया की हो चाहे वर्ल्ड वाइड अगर हम बात करें तो उस पर आपको ज़्यादा फोकस करना है उससे रेकिड़ आपको questions आएंगे उसके बाद आपका जो next procedure है और physical होने वाला है जिसमें male candidate की जो height 170 है तो apply कीजिए female के लिए 157 है लेकिन ये undeserved के लिए है अगर मैं reserved candidate की बात करूँ तो उनके लिए male candidate के लिए 162.5 cm आप apply कर सकते हैं और female के लिए 150 cm तक apply कर सकते हैं इसके इलावा जो चैस्ट है अन्रिजर्वड male candidate के लिए 82-85 रहेगी अन्रिजर्वड के लिए जो रहेगी 76-81 आप ही रहने वाली है इसके इलावा आपकी रेस जो होने वाली है male candidate के लिए 5 km के लिए 4 मिनट का आपको टाइम दिये जाएगा female candidate के लिए 1.6 km के रहेगी 8 मिनट 30 सेकिंड आपको दिये जाएगे अब नेक्स्ट बात आती है application fee की तो हमेशा की तरह अगर मैं सेंट्रल के विकेंश की बात करूं जब भी आते है तो जर्नल ओभी सेकिए male candidate के लिए 100 रूपीज एप्लिकेशन की fee होती है इस बार भी सेम है female के लिए कोई fee नहीं होती है चाहे आप reserved candidate है चाहे undeserved candidate है इसे के साथ जो reserve candidate है SC, ST and others उनके लिए भी कोई fee नहीं है बिल्कुल free of cost आप इन विकेंश के लिए apply कर सकते हैं next हम बात करते है age limit की इसमें अलगले department wise hiring होती है कुछ department के लिए 18 to 23 आपकी age आप लाई कर सकते हैं कुछ department के लिए 18 to 25 रहती है बाकी relaxation आपको दिया जाता है जो की 3 to 15 years का अलगले category wise होता है OBC से लेकर ex-serviceman तक वो आप अपने accordingly चेक करके apply कर सकते हैं सारे लिंके मैंने आपको description में provide कर दिये हैं कोई भी आपका question है कोई doubt है कोई समझ नहीं आ रहा या कोई help चाहिए आप comment कर सकते हैं मैं definitely आपकी help करूंगी इसके इलावा जो विकैंसे आई है हमारी official site पर visit करके information लेकर आप apply कर सकते हैं चली आज के लिए इतना ही अब हम मिलेंगे next वीडियो में नई information के साथ thanks for watching